हाई आप देखरे हैं दिललन टॉप इंडिया की पहली 3D डांस फिल्म आ रहे है स्ट्री डांसर 3D इसे अपने हां बनी सबसे बड़ी डांस फिल्म बताया जा रहा है 2006 में एक हॉलिवीड फिल्म आईदी स्टेप अप कमजोर आर्थिक वर्क से आने वाले लड़के टाइलर क कहानी जो सभी दिक्कतों का हल डांस करके निकालता है उससे प्रेरित होकर इंडिया में ABCD यानि एनिबडी के डांस के नाम की फिल्म बनी इसके बाद ABCD 2 आई और अब उसी सीडी में स्ट्री डांसर 3D आ रही है उसका ट्रेलर आ चुका है और उस ट्रेलर का हाइफ कर मैं आ चुकी हूँ पहली बात है फिल्म की कहानी एक लड़का है जिसका पैशन है डांस उसके ग्रूप को पता चलता है कि एक मशूर इंटरनाशनल डांस कॉंपेटिशन वापस से शुरू हो रहा है वो उस कॉंपेटिशन में हिस्सा लेने जाते है उसी कॉंपेटिशन को पता चलता है कि पाकिस्तान वाली जो टीम है वो किसी मकसद के लिए इस कॉंपेटिशन में हिस्सा लेने आई है मसला है इंडिया और पाकिस्तान दोनों ही देशों के लोग हैं जो इंगलेंड में बड़ी बुरी कंडिशन में रह रहे हैं इनकी मदद करने के लिए जहानी होगी अब ट्रेलर कैसा है देखिए डांस पर फिल्म है तो हर चीज में डांस तो हो गई मतलब किसी ना किसी तरीके से इस सीरीज की पिछली जो भी फिल्में है वो उनका मामना मतलब सही रहा है उसलिए हास्ते स्ट्रीट डांसर भी ठीक ठाक लग रही है साथ में इल डॉक्यमेंट नहीं होता जो उन्हें वहां रहने के लिए जरूरी है उन्हें इल्लीगल इमिग्रिटन स्यानी अवैद और प्रवासी कहते हैं यह फिल्म उनके बारे में क्या कर पाती है या उनके विशे को लेकर कितनी गंभीरता बरत पाती है देखने वाली बात यह रहे जहां इंडिया पाकिस्तान एक साथ मिलकर लड़ते हैं यानि सब चंगासी अगली बात कौन-कौन काम कर रहा है इसमें वरुन के साथ फिल्म में लीड जो रोल था वो पहले काट्रीना के अफ कॉफर हुआ था कास्ट की गई थी वह लेकिन काट्रीना बाद में फिल्म चो साथ काम कर चुके हैं उनके अलावा स्ट्रीट डांसर 3D में नौराफतेही प्रभुदेवा अपार शक्ति खुराना शक्ति मोहन धरमेश येलांडे और पुनीद पाठक भी काम कर रहे हैं अभी कौन बना रहा है स्ट्रीट डांसर 3D बनाने वाली टीम वही है जिसने ABCD सी अब पंगा ये है कि उस दिन कंगना रनौत और रिचा चड़ा की अश्वनी अयर तिवारी डिरेक्टर फिल्म पंगा भी रिलीज के लिए शेडियूल है लगता तो यही है कि दोनों साथ ही रिलीज होंगे क्योंकि आजकल बड़ी-बड़ी फिल्म में भी क्लाश कर जाती है तो मुझे लगता तेरिये दिललन टॉप शुक्रिया